बिहार में कोरोना का कहर लगातार जा रही है वहीं तेजी से बड़ी संक्रमित मरीजों की संख्या को देखते हुए लगातार सरकार कोरोना की रोगठाम के लिए कदम उठा रही है कोरोना से निपटने के लिए सभी मुम्किन प्रयास किये जा रही है इस इक्रम में राजधानी पटना के होटल पाटली पुत्र में एक आईसोलेशन सेंटर बनाये गया है यहां संक्रमित मरीजों के लिए 75 बैट का इंतिजाम किया गया है इसका निरिक्षण करने स्वास्त मंत्री मंगल पांडे पहुंचे स्वास्त मंत्री मंगल पांडे पोटल पाटली पुत्र अशोक में बने आईसोलेशन बोट का निरिक्षण करते हुए स्वास्त सुविधाओं का जायजा लिया सब लोगों को बताना चाहता हूँ कि बिहार में विसेसग चिकित्सकों के निजुक्ती की गई 13 विभागों के 929 विसेसग चिकित्सकों के निजुक्ती कल कर दी गई और सभी लोगों से कहा गया है कि सात दिनों के अंदर वो जहां उनका पदस्थापना हुआ है वहाँ जाके योगदान करें जो बिहार तकनीकी सिवा आयोग है उसके माध्यम से ये चैन हुआ था और राज्य की जनता को और आप सब लोगों को इसका बहुत दिन से इंतजार था कि जल्दी इनकी निजुक्ती हो और इस कोरोना के काल में हम जितने विसेसग चिकित्सकों को अपने साथ जोड़ेंग गई है बिहार तकनीकी सिवा आयोग के माध्यम से और वहां से बहुत सिग्र उन लोगों की सुची स्वास्त विभाग को आने वाली है और जब वो सुची उनके चैन की प्रक्रिया पूरी करके आ जाएगी तो सिग्र उनका भी पदस्थापन कर दिया जाएगा ताकि स्वा काम स्वास्त विभाग के माध्यम से राज्यकी जनता की सेवा के लिए हुआ है आज जो अब मैं यहां आया हूँ इस पाटले पुत्रा असोका होटल में तो आप सब लोग देख रहे हैं हर बेड पे ऑक्सीजन लगाया गया है हर बेड पे दवाइगों का कीट रखा हुआ हैं उनके प्रति दिन के उप्योग के जो सामान होते हैं मरीजों के वो सामान रखे हुए हैं और यहां पहले से यह आईसोलेशन सेंटर के रूप में काम कर रहा था लेकिन अब इसको अस्पताल का सोरुक दिया गया है और 75 बेड यहां पे तुरंत सुरू कर दिये गया है अवसेक्ता अनुसार फिर इसको हम लोग आगे बढ़ाएंगे भी ऐसे ही अन्य अस्पतालों की विवस्था पट्टा के अंदर विविन अस्थानों पर की जा रही है और अगले तीन-चार दिनों में ऐसे और केंद्र आपको पट्टा में खुलते हुए दिखाई पड़े और आप सब लोगों ने सुना कि उन्होंने क्या कहा पुरी तरीके से संतुस्थ हैं मरीज विवस्थाओं से उनको दवाईयां मिल रही हैं डॉक्टर्स देख रहे हैं नर्शेज हैं जब वो बुलाते हैं तब वो जाते हैं उन लोगों के विवहार से भी हमारे मरीज तो इन चीजों के निग्रानी भी स्वास्त विभाग लगातार रख रहा है और यहां जो यह अस्पताल खुला है इसके लिए भी दो चिकित्सक और तीन पारामेडिक्स स्टाफ हर पाली के लिए तई किये गए हैं हमारे डॉक्टर्स और पारामेडिक्स भी यहां पे हैं और कोवीड केर सेंटर को बढ़ा रहे हैं वहीं हम कोवीड हेल्थ सेंटर को भी बढ़ा रहे हैं और डेलिकेटेट कोवीड अस्पताल के अंदर भी सुविदाओं का विस्तार कर रहे हैं